नमस्कार हेल टिप्स चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों मेरे चैनल को ज़्यादा सब्सक्राइब करें लाइक करें और शेयर करें क्योंकि हम आपके सामने कुछ ऐसी टिप्स ऐसी जानकारी लेकर आते हैं जो आपके लिए जानना बहुत इंपॉर्टेंट और आपके लि वैसे तो स्वास्ते के लिए बहुँ ज़्यादा फाइदे मंद होता है लेकिन आप जानते हैं अमरूत की पत्या भी कुछ कम नहीं होती तो अच्छा की खुबसूरती बालों की खुबसूरती बनाये रखने के लिए अमरूत की पत्यों का इस्तिमाल किया जाता है अमरूत की पाइदों के बारे में बहुत कम लोग जानते हैं और यह कई भी बारियों में बहुत जादा फायदे मंद होता है जा आज हम आपको अम्रूद की पाइदे के कुछ ऐसे फाइदें बताएंगे जो दोस्तों आपने स्थर नियंतित रहता है इसलिए डायबिटीज के रोगियों के लिए अम्रूत के पत्तों का चून बनाना बहुत जादा लाप दायक होता है जैंदोस्तों वजन घटाने में भी यह बहुत घ्राब। की पत्यों में जल्टिल स्टार्स चूगर को बदलने से रोकती है जिससे शरीर का वज़न कम होता है और हमें सायता मिलती है यही कारण है कि वज़न घटाने के लिए अमरूत की पत्यों का चूण बहुत ज़्यादा उपयोग लाया जाता है गठिया दर्द में भी है बहुत से 15 मिलhai में मिली मेटर रोजाना सुवशां से बिमारी बहुत जब घुम करने में बहुत जब्रकूप मददगार होता है जै दोस्तों पाचन-तंत्र को भी बहुत ज़्यादा अच्छ लगता है अमरूत की बत्यों में यह उसब कर यदिया पाचन-तंतर को ठीक कर सकते हैं इसमें फूड पॉइजनिंग में भी काफी रहात मिलती है और दोस्तों यह रामबन माना गया है जिया दोस्तों यदि आपको डेंगू बुखार हो रहा है तो उसमें तो यह बहुत अच्छा शोत है यां दोस्तों डेंगू बुखार में अमरूद की पत्यों का र करता है जिहां दोस्तों महासों के लिए भी यह बहुत अच्छा माना जाता है इन पत्यों से एंटिसेप्टिक होते हैं इसलिए ताजी पत्यों को पीज़ कर पिंपल्स पर लगाएं तो कुछ ही दिनों में पिंपल्स खतम हो जाते हैं और हमारा मुँ बहुत अच्छा मारा गया है जिया दोस्तों अम्रूत की पत्यों का सारा पोशन और एंटी अक्सिडेंट होता है जो की बालों के करना स्टार्ट कर देजिए मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करना ना भूले और मेरी इस वीडियो को लाइक जुरूर करें क्योंकि हमें कुछ ऐसे ही वीडियो बनाने की बहुत जादा प्रेणा मिलती है